हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज की जो वीडियो है, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं kumaun university के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, जो हम मेरे सब्सक्राइबर हैं kumaun university से जितने भी एफिलेटेड कॉलेज हैं या जो उसके जो मेन कैंपस है, तो जैसा कि आप सभी को पता है आजकल जो है एग्जामिनेशन जो फॉर्म है kumaun university के भरे जा रहे हैं। इसमें आपके सभी एग्ज़ाम्स हैं और सबसे पहले तो इसमें दो अपडेट kumaun university की तरफ से आ रही है। एक तो आपका जो है एग्जामिनेशन जो फॉर्म है उसको लेकर आ रही है और एक आपका जो है जो एग्जाम एग्जामिनेशन जो शेड्यूल है उसको लेकर आ रही है। तो दोनों बड़ी अपडेट है और दोनों बड़ी अपडेट हम यहाँ पे इस वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले तो एग्जामिनेशन जो फॉर्म को फिल करने के लिए जो नोटिस आया है kumaun university की तरफ से वो हम देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो एग्जामिनेशन फॉर्म को लेकर तो kumaun university से एफिलेटेड जितने भी जो है कॉलेज हैं उनके सभी स्टूडेंट्स को जो है यहाँ पे सूचित किया जाता है कि जो स्नातक यानी कि जो अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज हैं उसमें सेकंड एंड फोर्थ तथा पीजी सेकंड सेमेस्टर के ऐसे स्टूडेंट जिनके द्वारा पूर्व में स्नातक द्वितीय एवं चतुर्थ तथा पीजी सेकंड सेमेस्टर के ऑनलाइन परीक्षा आवेदन पत्र एवं ऑनलाइन शुल्क जमा नहीं किया गया है, इन स्टूडेंट्स को जो है 26 फरवरी से 28 फरवरी तक ऑनलाइन माध्यम से एग्जामिनेशन फॉर्म एवं जो परीक्षा शुल्क है एग्जामिनेशन फ़ी सबमिट किए जाने का अंतिम अवसर प्रदान किया जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, ये उन स्टूडेंट्स के लिए है। देखिए, स्नातक द्वितीय एवं चतुर्थ और पीजी के सेकंड सेमेस्टर के ऐसे स्टूडेंट, ठीक है। तो इस आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे थे इनकी जो है लास्ट डेट जो है पहले रखी गई थी आपकी 17 फरवरी रखी गई थी, ठीक है। स्नातक द्वितीय एवं चतुर्थ और पीजी सेकंड सेमेस्टर, इनकी जो लास्ट डेट थी एग्जामिनेशन फॉर्म सबमिट करने की 17 फरवरी थी। ये डेट यहाँ पे एक्सटेंड कर दी है, इनको लास्ट डेट और दे दी है, एक मौका और दिया है, 28 फरवरी यहाँ पे इनको डेट दी है। 28 फरवरी तक ये स्टूडेंट्स किसी भी हालत में अपना एग्जामिनेशन फॉर्म सबमिट कर दें। दूसरी बड़ी अपडेट देखते हैं। तो दूसरी बड़ी अपडेट देखिए, kumaun university से एफिलेटेड जितने भी जो है कैंपस हैं, जितने भी कॉलेज हैं, उनके जो है स्टूडेंट्स हैं उसमें आपके कौन से हैं, स्नातक और सेमेस्टर की मुख्य परीक्षा है बैक परीक्षा, यानी जो अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज हैं उसमें आपकी जो मुख्य परीक्षा है या बैक परीक्षा है और सेमेस्टर के, और सेमेस्टर का मतलब first semester, third semester, fifth semester, seventh semester, ये सारे स्टूडेंट्स। दूसरा है पीजी और सेमेस्टर, जो पोस्ट पीजी का मतलब और सेमेस्टर का मतलब क्या हो गया, फर्स्ट सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर, ठीक है, फिफ्थ सेमेस्टर। मुख्य परीक्षा या बैक परीक्षा, इम्प्रूवमेंट एग्जाम और स्पेशल बैक जो है व्यावसायिक परीक्षा जहां लागू है। हेतु परीक्षा आवेदन पत्र एवं परीक्षा आवेदन शुल्क यानी एग्जामिनेशन फॉर्म एंड एग्जामिनेशन जो फीस है यूनिवर्सिटी की वेबसाइट के माध्यम से जो है प्रेजेंट टाइम में भरे जा रहे हैं। इस हेतु ऑनलाइन जो माध्यम से भरे जाने की अंतिम तिथि 28 फरवरी। तो यहाँ पे भी देखिए जो न्यू कैंडिडेट हैं, न्यू स्टूडेंट्स हैं, जाने यानी जिन्होंने 2021 में एडमिशन्स लिया है, यानी जो फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं और जो थर्ड सेमेस्टर के हैं, फिफ्थ सेमेस्टर के, तो उनके लिए भी जो है यहाँ पे जो और सेमेस्टर के स्टूडेंट्स उनके लिए भी जो है यहाँ पे जो है EXAMINATION FORM भरने की लास्ट डेट 28 फरवरी रखी गई है। तो आपको किसी भी हाल में दोस्तों अपना EXAMINATION FORM फिल कर देना है, वरना आप जो है एग्जाम्स नहीं दे पाएंगे। कुछ कैंडिडेट का जो है कॉलेज से वेरीफाइड नहीं हुआ है तो वो अपने कॉलेज से कॉन्टैक्ट कर लें, ठीक है। जिसका जो है कॉलेज से जो नॉट वेरीफाइड बता रहा है उसको पहले कॉलेज से कांटेक्ट करना होगा, ठीक है। उसके बाद आपका EXAMINATION FORM भरना जो है आप भर पाएंगे। दूसरी बड़ी अपडेट हम यहाँ पे देख लेते हैं। एक तो हमने देखा EXAMINATION FORM से, अब हम जो एग्जामिनेशन शेड्यूल आया है kumaun university की तरफ से वो भी हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, kumaun university की तरफ से एग्जामिनेशन शेड्यूल आ चुका है आपका। एग्जाम देखिए B S C fifth semester का आ चुका है मैनिया बैक का, B S C third semester का आ चुका है मैनिया बैक का, ठीक है। B S C first semester का आ चुका है मैनिया बैक का, ठीक है। ये सारे नए हैं। B A, B A fifth semester का भी आ चुका है, बी ए थर्ड सेमेस्टर के भी आ चुका है, बी ए फर्स्ट सेमेस्टर का भी आ चुका है, B.Com फिफ्थ सेमेस्टर का भी आ चुका है यहाँ पे, ठीक है। B.Com थर्ड सेमेस्टर का, B.Com फर्स्ट सेमेस्टर का आ चुका है, ठीक है। और ये अपने, ये तो अपने ऑलरेडी पहले से ही आए हुए थे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर मैं आपको एक दिखा के दे, दिखा लेता हूँ, यहाँ पे जो है एग्जामिनेशन जो डेट रहेगी कब से कब से स्टार्ट होने के चांसेस हैं। तो 12 मार्च से जो है एग्जाम स्टार्ट हैं सभी कोर्सेज़ के, लगभग सभी कोर्सेज़ के 12 मार्च से स्टार्ट हैं। इसमें आपके जो है जितने भी और सेमेस्टर के हैं मेन या बैक पेपर एग्जामिनेशन, ठीक है। तो टाइमिंग आपकी 2 से 4 बजे की रखी हुई है। टाइमिंग क्या रहेगी पेपर की, 2 से 4 बजे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं 12 से लेकर और 16 अप्रैल तक यहाँ पे जो है पेपर जो है चलेंगे, ठीक है। और यहाँ पे एक कोर्सेज की मैं और दिखा देता हूँ, यहाँ पे आपके B.Com फिफ्थ सेमेस्टर का हम देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं 12 मार्च से 25 मार्च तक इनके पेपर चलेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपके एग्जाम्स होने हैं। B.Com फर्स्ट सेमेस्टर का देख लेते हैं, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं 12 से 25 मार्च के बीच में एग्जाम्स है। टाइमिंग यहाँ पे देखिए, जो B.Com का जो है 8 से 10, यहाँ पे जो फर्स्ट सेमेस्टर, फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं उनका जो है यहाँ पे 8 से 10 रखा गया है। हम बीए का भी देख लेते हैं, फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जामिनेशन शेड्यूल क्या रहने वाला है। तो 8 से 10, यानी कि जिनका फर्स्ट सेमेस्टर है उनका जो टाइमिंग रहेगा वो 8 से 10 बजे रहेगा, और जो ओल्ड स्टूडेंट्स हैं उनका रहेगा आपका जो हमने देखा था 2 से 4, ठीक है। तो ये दो बड़ी अपडेट है kumaun university की तरफ से। एंड सबसे बड़ी जो है जो अपडेट है दोस्तों आपको जो EXAMINATION FORM को लेकर है, यानी कि अगर आप EXAMINATION FORM भरोगे तभी आप एग्ज़ाम्स दे पाएंगे। तो आपको EXAMINATION FORM जो है 28 फरवरी तक किसी भी हाल में भर लेना है। जिनको कोई दिक्कत हो मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। अगर कोई अपडेट प्रॉब्लम्स आ रही है EXAMINATION FORM भरने में तो वहाँ पे मैं आपकी हेल्प कर दूँगा।